पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा स्ट्रमण नक्षत्र में पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव है आज के जन्मे जातक सुंदर, दानी, सर्वगुन संपन, धनी, विद्वान और प्रसिद्धी पाने वाले होते हैं ऐसे जातक लोगत्रिय, आस्तिक, हस्मुख, सहनशील, धर्म परायन, हर काम को सोच विचार कर करने वाले व्यापार में सफल और उन्नतिशील होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा चंद्रमा और सनी की स्थिती अन्पूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज भी मकर रासी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी सनी देव है आज से पवित्र सावन मास प्रारंब हो रहा है जिसमें भगवान संकर की पूजा, आराधना, जप और विभिन द्रभ्यों से अभिशेक किया जाता है अपनी अपनिया भिलासा के अनुसार शिवलिंग के अभिशेक का अलग-अलग महत्व है सामाने तह बेल पत्र और शिवलिंग पर चढ़ा कर नित्य प्रती कम से कम जलाविशेक करना चाहिए जंगली फल और बनस्पतिया महादेव को अत्यंत प्री हैं जिसमें भांग, धतूरा, शमी, इत्यावी यथा संभव अर्पित करना चाहिए मेश राशी के जातकों के लिए चंदरमा, मकर राशी में, केतू और मंगल के साथ दस्वें घर में चल रहे हैं कार योजनाएं बिक्सित होंगी, नई क्रिया सील्ता की पेरणा मिलती रहेगी और काम करने का केंद्र बिंदू निर्धारित योजनाव को विक्सित करना होगा। साजेदारी लावदायक रहेगी आर्थिक पक्सामान रहेगा मगर घर ग्रिहस्ती और माता के संबंदों में उतार चड़ाव संभावित है। फिर भी घरेलू मामलों में सहयोग मिलेगा, व्यावसायक वीवाद में सावधानी रखनी चाहिए और पार च्छर से संबंद्रित यात्रा का योग भी बनता है। हद्यानध्यापन में सहयोग मिलेगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनपूल रहेगा। बिश रासी के जात्कों के लिए पराकरम बढ़ा रहेगा और कर्तब निश्ठा बनी रहेगी बौत धिक जमता का विकास होगा और अधिक्तम कार योजनाओं की रूपरेखा सफल रहेगी नई कार योजनाओं में लाव और साजेदारी में सफलता प्राप्त होगी साथ ही रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे, बिरोधियों से सावधानी अपेक्चित है, मन किसी अग्ध्यात भय से इस्थिर रहेगा, पिता के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी, मगर व्यावसाई क्रतियस परधा में लाव मिलेगा, शिक्षा प्रतियोगिता में अधानी अपेक्चित है, और निर्णे लेने की चमता में उतार चड़ाव संभावित है, हाला कि ब्यावसाईक उदेशों की पूर्ती और आर्थिक लाव के प्रति सकारात्मा पिरणा मिलती रहेगी, और संबंधित मामलों में छोटी यात्राएं भी संभावित है, अनाव के कामों में लाव संभाव है, साथ ही स्वास संबंधि आवसक सावधानी बनाए रखे, करक रासिके जातकों की मानसिक सक्रियता बनी रहेगी, कारचित में उत्साह और विकास की दर्मन मुताबिक बनी रहेगी, आर्थिक लाव संबंधित है, कार योजनाएं आपके अनु संभावित है, विद्यातियों के लिए समय अनुकूल है, सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और कारे की अधिकता लगी रहेगी, और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा, सिंग राशी के जातकों के लिए मन में नकारात्मक विचारों का उठना, कामों में रुकावट, धन, खर्च और सास सम्मंदी समस्याओं का संकेत मिलता है, उत्साहम में कमी बनी रहेगी, मगर पारिवारिक सहयोग और सकारात्मक पेरना जारी रहेगी, कारचित के निरंतर सामने रहेगी, और सासन सत्ता भव विभागी करमचारियों का सहयोग मिलता रहेगी, संतान समंदी चिंता बनी रहेगी, सिक्षा प्रद्योगिता में प्रयास जारी रखे, स्वयम के दूरुपयोग से बचे यावसक सावधानी बनाए रखे कन्या राश के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के नए उसर सामने आएंगे कारिछेद में विकास और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर ब्यावसाई गत गिधियों और आर्थिक लाव में उतार चड़ाव का संकेत मिलता है मानसिक व्यद्रता हर काम के प्रति जल्दबाजी और उत्साह में कमी संभावित है हाला कि सरकारी सहयोग बना रहेगा और अधिकतम काम पूरे होंगे साजेदाजी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा तूला रासी के जातकों के लिए कारेच्छेत्र की अनावर्सक रुकावटें खत्म होंगी नीजी निवेश के लिए समया अनकूल रहेगा भूमी वाहन या प्रापर्टी संबंदित मामले सामने आएंगे चंद्रमा के नक्षत्र का फल आपके लिए लागडायक रहेगा मगर चंद्रमा के केतु के साथ होने से अनावर्सक घबराहट बेचैनी निरणय लेने की छमता और आत्मसंतुष्टी में उतार चड़ाव संभावित है विद्याखियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा सरकारी काम काजबूरे होंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशी के जातकों के भाग्यवस काम अच्छे होंगे चंद्रमा के अपने नक्षत में चलने से रुके हुए काम संपन होंगे और विवादित मामलों में सफलता का संकेत मिलता है आर्थिक लाग सामाने रहेगा अच्छे कामों में खर्च की स्थिती बनी रहेगी हलाकि शंकाओं का दोर भी जारी रहेगा जो की कारेच्छे की सकारात्मक पहल को प्रभावित करने का काम करेगा पारिवारिक दायत की पूर्टी में आ रही रुकावटें खत्म होंगी शिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे धनु राशी वाले जातकों के लिए वाणी पर नियंत्रण और आर्थिक लेंदेन में सावधानी अपेपचित है व्यावसाईक देश्यों में उतार चड़ाव और अनावर्शक रुकावट संभावित है महतपूर निरनाय सोच समझकर और धैरिपूरवक लेना चाहिए रखचनात्मा प्रयासों में देरी पारिवारी मधूर्ता में कमी और मानसिक दबाव बना रहेगा हाला कि साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और सरकारी कामकाच पूरे होंगे विध्यार्थियों के लिए समय अनकूल है सकारात्मा प्यरणा जारी रहेगी वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे मगर स्वाससंबंद्धी सावधानिया अपेक्षित है मकर राशिके जात्कों के लिए मानसिक क्रियासीलता बनी रहेगी कि रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे सरकारी काम का आज में सहयोग मिलेगा प्रतिनिधित करने का मौका मिलेगा और अंतर्मन का सहयोग कारे छेद्र को विक्षित करने में सहायक होगा आती उत्साहित महसूस करेंगे मगर स्वयम के स्वास पर सावधानी या पिक्षित है सासर सत्ताव अधिकारियों के साथ हैं विभागिय सहयोग भी बना रहेगा और मेहनत करने की प्रवृत्ति कायम रहेगी आर्थिक लाग से अधिक खर्च की स्थिती संभावित है स्वास पर सावधानी या पिक्षित है मीन राशी के जातकों के कार चेतर में विस्तार होगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा आय संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी मगर आपके आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है कार्य योजिनाय सुचारू ढंग से चलती रहेगी साजेजादी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें पारिवारिक पेरना और सहयोग लावधायक रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और संतान संबंधी चिंताओं में कमी आएगी वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और पारिवारिक दाईतु की पूर्पी होगी आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय